तो बच्चों पहले कुछ नया पढ़ लें, फिर होमवर्क भी चेक करते हैं। चलो भाई, ओपनिंग जर्नल एंट्री। प्रैक्टिकली मैं ये नहीं बोलूँगा कि ये जर्नल का लास्ट टॉपिक है, क्योंकि एक सो कॉल्ड जीएसटी जैसा यंत्र भी आपके सिलेबस में है, उसमें भी जर्नल एंट्री ही पढ़नी है। सिर्फ बच्चों को डराने के लिए उसको एक अलग चैप्टर बना दिया गया है। समझ में आ गया? तो डरना नहीं है, एकदम कोविड की तरह है। रेडी एवरीबॉडी? चलिए बच्चों, आपको याद होगा कि अगर आपने कभी मोबाइल फोन अपना अपग्रेड किया बच्चों, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम पुराने जमाने में क्या आती थी, इस मोबाइल फोन में जो कॉन्टैक्ट्स हैं वो यहाँ पे कैसे पहुँचेंगे? यस और नो? प्रॉब्लम आती थी। तो जमाने में सर लोग क्या किया करते थे, लोग क्या करते थे, फोन नंबर्स को सिम मेमोरी में स्टोर करते थे। किसमें? सिम मेमोरी में। और सिम एक फोन से दूसरे फोन में गया तो सारे कॉन्टैक्ट्स ट्रांसफर हो गए। सर मान लीजिए सिम तो दो ढाई सौ कॉन्टैक्ट्स बस ले सकता था, तो लोग पहले कॉपी करते थे एक फोन की मेमोरी से सिम में, फिर दूसरे फोन में ले जाते थे सिम कार्ड और वहाँ से फोन मेमोरी में कॉपी करते थे, फिर इधर से निकाल के कॉपी करते थे। जैसे पेन ड्राइव की कैपेसिटी छोटी है बट डेटा बहुत ज्यादा है, तो दो चार बार में कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा। टेक्नोलॉजी बढ़ी, गूगल चाचा आ गए, उन्होंने कहा कि लॉग इन कर लो फोन को ईमेल आईडी से, हम आपका सारा डेटा स्टोर कर लेंगे और उसको बेचेंगे भी बिना आपको बताए, और बाद में जब आप नया फोन खरीदेंगे तो आप इसी ईमेल आईडी से फिर से लॉग इन करिएगा और जो भी डेटा हमने आपसे लिया है बिना बताए आपको बेचने के लिए वो वापस आपको दे देंगे। सो फिनोमेना बन गया कि भाई ओल्ड मोबाइल फोन से आपको क्या ट्रांसफर करना है न्यू में, data. Is that fundamental logic clear? Is that fundamental logic clear? चलिए, तो वैसा ही कुछ बच्चों ओपनिंग जर्नल एंट्री में है। तो मैं सीधे आपको एंट्री नहीं बताऊँगा, मैं पहले आपको एक लॉजिक सिखाऊँगा और आज आपको समझ में आएगी बात क्यों हमने अकाउंटिंग इक्वेशन पढ़ने के बाद एक स्टेटमेंट पढ़ी थी, एक रिपोर्ट कार्ड पढ़ा था, and what was that report card called as, किसी को याद हो तो मेरे को अवश्य बता सकते हैं आप। याद करिए, आफ्टर ड्रॉइंग अकाउंटिंग इक्वेशन हम एक रिपोर्ट कार्ड बनाते थे। ना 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 ना, बिल्कुल नहीं, अब तुक्का मत मारिए प्लीज सर, तीन सौ पैंसठ दिन एक एक करके बता देते हैं, कहीं ना कहीं तो शिवरात्रि फंसेगी।
Balance sheet.
हाँ वेरी गुड। चलिए, बैलेंस शीट के ऊपर क्या लिखते थे बच्चों? एज एज दैट। कुछ तो लगता है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से ही पास होके आए हैं, हिंदुस्तान भूल ही गए हैं जब से अनुष्का जी और विराट जी चले गए लंदन। चलिए, लेफ्ट साइड में क्या लिखते थे? चलिए कोई बात नहीं, जो घर में लगातार पढ़ाई करेगा वही आंसर दे पाएगा। अच्छा वो ये नहीं बोला सर, वो दुल्हन लेफ्ट में बैठती है हमेशा। अमाउंट खोपड़े में बात गई, खोपड़े में बात गई, पक्का। चलिए, लाइबिलिटीज में क्या क्या लिखते थे जरा इसका भी थोड़ा जिक्र कर लें तो अच्छा रहेगा। We use to have capital, very good, creditors,
Capital.
Outstanding expenses, pre received incomes, और भी कुछ लिखूं सर? एक और लिख दिया, चला गया सर। लोन, चलिए वेरी गुड, एक्सेलेंट लिख दिया। देयर आफ्टर कुछ असेट साइड पे भी लिख लिया जाए। वाह, इतने हबशी टाइप के लोग हैं, ये नहीं कि अपनी फ्यूचर जनरेशंस के लिए कुछ जायदाद वगैरह संपत्ति छोड़ जाएं, सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं। हे भगवान, पापा मम्मी पता लग जाए बात तो कितना बेचारे सोचें कि बच्चों को पढ़ने के बाद ये ज्ञान मिला है, हाय पैसा हाय पैसा। वो अकाउंटिंग वाला सॉन्ग सुना ना, पैसा पैसा क्यों करती है तू, पैसे क्यों मरती है, वो सॉन्ग कैश अकाउंट के ऊपर लिखा गया था। चलिए, तो सो कॉल्ड ये भी हो गया, प्लांट एंड मशीनरी हो गया,
Stock.
Furniture, चलिए स्टॉक की लोगों को बड़ी चिंता है,
Sir bank.
Cash, चलिए कुछ लोग डर रहे हैं कि कहीं पैसा चोरी ना हो जाए तो कह रहे हैं बैंक में रखिए। Prepaid expenses and accrued income.
Income.
चलिए ये समझ में आ गया बच्चों। अब ध्यान से मेरी बात सुनिएगा, बहुत ध्यान से, वैसे आप लोग मेरी बात ध्यान से सुनते हैं।
Yes sir.
ये सारी असेट्स और लाइबिलिटीज आपके बिजनेस में एग्जिस्ट कर रही है, यस और नो? जब तक Land and building रहेगा तब तक ये बैलेंस शीट में आएगा, जब बिक जाएगा तो यहां से दफा हो जाएगा, यस और नो?
Yes sir.
अनुष्का जी, गर्व जी, सिमरन जी, स्नेहा जी, उत्कल जी, बात समझ में आ गई?
Yes sir.
Yes sir.
Very good. तो जब तक सूरज चांद रहेगा इंदिरा गांधी जी का नाम रहेगा। Is that clear? Is that clear? तो जब तक लैंड एंड बिल्डिंग एग्जिस्ट करेगा ये असेट साइड पे नजर आता रहे। आपने बिजनेस स्टार्ट किया फर्स्ट अप्रैल 2023 को, एक साल एंड हो गया थर्टी फर्स्ट मार्च 24 को। जो भी आपने सेल परचेज वगैरह वगैरह की उससे तो प्रॉफिट लॉस निकल आया। आपके ऊपर जिम्मेदारियां जो हैं they are owner का पैसा, तो सर हम ही तो ओनर हैं, आप मतलब बिजनेस, ओनर का पैसा, क्रेडिटर का पैसा, बाहर खड़े खर्चे, पहले से मिली इनकम और लोन। और आपके पास बिलोंगिंग्स क्या क्या हैं? लल्लू बल्लू, पापा मम्मी, फूफा जी, सड़ा हुआ सामान, जिन्होंने पैसा देना है डेटर्स, बैंक में रखा हुआ पैसा, cash, prepaid expense and accrued income. रुकिए, अक्रूड थोड़ा अकड़ नहीं पा रहा था, अब मैंने इसको अकड़ा दिया है। चलिए अक्रूड इनकम। अब आप so called on first April, ध्यान से मेरी बात सुनिएगा चिल्ड्रन, फर्स्ट अप्रैल 2024 ये है आपका न्यू सेशन। यस और नो? बच्चे सोचे सर सीजन लिखेंगे, नहीं मैं ओटीपी वाले युग में पैदा नहीं हुआ, ना मैं ओटीटी सीरीज वाले युग में पैदा हुआ हूं, हम वो थिएटर की तीन घंटे वाली मूवी वाली सो कॉल्ड सीरीज में पैदा हुए हैं। ओके, तो सीजन नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे? सेशन। आप अपना बिजनेस कंटिन्यू करेंगे या बंद करके भाग जाएंगे?
कंटिन्यू। इस पे कॉन्सेप्ट पढ़ाया था ना, क्या था बच्चों? Business will continue for a long period of time. Test में आपने आंसर भी गलत लिखा था, गोइंग कंसर्न।
Going concern
जब तक सूरज चाँद रहेगा बैलेंस शीट में एसेट और लायबिलिटी का नाम रहेगा। कौन सा कॉन्सेप्ट था? गोइंग Concern.
going concern concept.
समझ में आ गया? तो भैया गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट के हिसाब से ये सारी एसेट्स और लायबिलिटीज हम कंटिन्यू करेंगे कि नहीं करेंगे? करेंगे। तो भाई टेंथ क्लास में बच्चों ने कॉपी बनाई थी, हर कॉपी में बीस पंद्रह बीस पंद्रह पेजेस बच गए, तो उन कॉपियों को फेंक दें बच्चों या सारे पेजेस निकलवा के बाइंड करके इलेवेंथ क्लास के लिए एक नई कॉपी बनवा लें? नई कॉपी बनवा लें। तो पुराने कॉपी के पेंडिंग पेजेस नई कॉपी में आ गए। तो बच्चों वैसे ही पिछले साल की एसेट और लायबिलिटी का क्या करेंगे? ओनर के सपने में बिजनेस आएगा और क्या बोलेगा? ठेंगा मैं तुमको पैसा वापस लौटाऊँगा, ठेंगा कुछ नहीं मिलेगा। क्रेडिटर्स को क्या बोलेंगे? ये सब मोह माया है, भूल जाओ उसको, जाओ। कैसा ज्ञान देंगे आप? बैंक वालों क्या बोलेंगे? जाओ पहले विजय माल्या से लोन लेके आओ, फिर मैनेजर जितना लोन कहोगे वापस दे देंगे। क्या ये आप बैंक को बोलेंगे? नो। लैंड एंड बिल्डिंग को कब्रिस्तान में बदल देंगे? नो। प्लांट एंड मशीनरी को चलाना बंद कर देंगे? ठंडी बहुत है सर, फर्नीचर को जला के आग ताप लेते हैं, या पड़ोस के अंकल जी की अर्थी उठने वाली है, उनके पास अर्थी खरीदने का पैसा नहीं, अपना सोफा दे आए, कैसा करेंगे आप? नो। डेटर्स क्या कहेंगे आपको? जैसे आप इनको ज्ञान दे रहे थे सब मोह माया है, मिथ्या है, आप भी यही समझ लीजिए। बैंक वाले क्या बोलेंगे? वो विजय माल्या पैसा लेके भाग गए हैं, इसलिए आपका पैसा लेके हम भाग रहे हैं। और कैश सर ये कटे फटे नोट पे दिए तो दुकान बंद हो गई। तो बच्चों क्या ये चीजें अपने आप खत्म हो जाएँगी? They will continue, they will continue. तो भाई पुराने डेटा को नए सेशन में बैकअप करेंगे कि नहीं करेंगे? करेंगे। तो मेरी साढ़े नौ मिनट की बकवास में आपको समझ में आ गया। इसी डेटा बैकअप को हम क्या बोलते हैं? गलत जवाब। इस डेटा बैकअप करने की रिकॉर्डिंग को बोलते हैं opening journal entry. Is that clear? तो भाई ये चीजें बेनिफिट एस्पेक्ट है और ये चीजें sacrifice. Benefit in accountancy is represented as what? Debit. Sacrifice is represented as what? Credit.
Credit.
तो सर आप इनको लिखेंगे कैसे? मैं बता रहा हूं कैसे लिखूँगा, आपको बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। बस आप भी अपनी कॉपी में इस जगह पे सो कॉल्ड एक ऐसा एग्जाम्पल जरूर फ्रेम कर लें बच्चों, नहीं तो आपको चीजें समझ में नहीं आएँगी। चलिए तैयार भाई, तैयार सब लोग?
Yes sir.
चलो भाई, तो बच्चों आप एंट्री करेंगे land and building account debit, plant and machinery account debit, furniture account debit. सुनाई पड़ी मेरी बात?
Yes sir.
सुनाई पड़ी मेरी बात?
Yes sir.
Stock या stock in trade, I repeat children, stock या स्टॉक इन ट्रेड। तो मेरे ओपिनियन में आपको लिखना चाहिए कायदे से stock in trade. Is that clear?
Bank account debit, cash account debit, accrued incomes and prepaid expenses account debit. To sacrifice aspect किसका किसका था बच्चों? बैलेंस शीट देख के बता सकते हैं आप मेरे को। कैपिटल था, क्रेडिटर्स था, Outstanding expenses था, then we
Outstanding.
Pre received income.
had Pre received incomes था, and then we had loan. खोपड़े में बात गई। सर वैल्यूज कैसे लिखेंगे? बस जिसकी जो वैल्यू होगी उसके सामने लिख देंगे, कोई टेंशन की बात ही नहीं है। तो लॉजिक समझना ज्यादा जरूरी है why this entry is being done, क्योंकि यही एंट्री हमारे पिछले साल के डेटा को हमारी न्यू बुक्स में incorporate, that is register, that is copy करवाएगी। तो पढ़ते तो सारे बच्चे ओपनिंग एंट्री, बट उनको पता ही नहीं होता कि एंट्री पास की कब जाती है। और मैंने एक नहीं कम से कम सैकड़ों बच्चों को क्लास ट्वेल्थ में पहुँचते हुए देखा है। वो जानते तो हैं ओपनिंग एंट्री, बट ये कब होती है और क्यों होती है इसका ज्ञान एक प्रतिशत से भी कम लोगों के पास होता है। और उसके बाद एक बहुत भारी मिस्टेक करते हैं वो लेजर में बेसिकली। तो पहले ईयर में जब बिजनेस स्टार्ट होता है, ये एमसीक्यू पूछा जा सकता है, जब बिजनेस स्टार्ट होता है क्या बच्चों ओपनिंग एंट्री हो सकती है? नो। तो वहाँ एंट्री सिर्फ started business with cash, plant and machinery ये हो सकती है, बट ओपनिंग एंट्री नहीं हो सकती। समझ में आ गया? क्योंकि ओपनिंग एंट्री करने के लिए कम से कम एक साल बिजनेस का हो जाना चाहिए। जब आपने एक साल फिनिश ही नहीं किया, ठेंगा आप कंटिन्यू कर पाएँगे। नहीं समझे बात को? समझ में आ गया? समझ में आया कि नहीं आया? तो आपको क्वेश्चन में असेट्स और लाइबिलिटीज दे दी जाएँगी। होमवर्क आपने किया होगा, आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे मिले होंगे। बैलेंस शीट तो मैंने जानबूझ के बनाई ताकि आप कॉन्सेप्ट समझ पाए। Is that clear? Is that clear? चलिए झटपट कंप्लीट करें बच्चों, झटपट। रिटन एवरीबॉडी? समझ में आ गया? चलो भाई, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा कॉन्सेप्ट लिखा है कि मिस्टर मोहन थे, मतलब थे क्या है, मरे नहीं है। ये डेटा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो ये कैसे कर सकते हैं भाई? सो कॉल्ड इन्हें डेटा क्यों ट्रांसफर करना है? Answer is to update the information. वैसे ही पिछले साल का डेटा आपकी बुक्स में जब इस साल रिकॉर्ड होगा चिल्ड्रन, तो आपको उसको ट्रांसफर करना पड़ेगा विद द स्पेशल एंट्री। और इस एंट्री को क्या बोलते हैं हम लोग? Opening entry, where assets shall be debited, liabilities will be credited and capital will also be credited. इतनी कहानी समझ में आ गई? पक्का? एक एक करके सारी असेट्स को आप लिखेंगे, एक एक करके सारी लाइबिलिटीज को लिखेंगे और फिर कैपिटल को लिख देंगे। यहाँ तक कोई डाउट चिल्ड्रन? बट अब स्टोरी में Twist है।
No sir.
क्या ट्विस्ट है? Question gives you only children two things. Which two things?
Assets and liabilities. People remembering the accounting equation children?
Yes sir.
याद है क्या पढ़ी थी हमने? Asset equals to capital plus liability.
Liabilities.
So बच्चों अगर आपको असेट पता है, लायबिलिटी पता है, what you can find out? Capital.
Capital.
चलिए वेरी गुड। आपके सामने कुछ इंफॉर्मेशन आ रही है, cash, furniture, stock, machinery. X से पैसा लेना है, वाई से पैसा लेना है, ए को पैसा देना है, बी को पैसा देना है और बैंक लोन भी आपने लिया है। तो वेल ऑफ सारी असेट्स नजर आ रही हैं, लाइबिलिटीज नजर आ रही हैं। क्या बच्चों आपको यहाँ पे कैपिटल जैसा कुछ नजर आ रहा है? कैपिटल जैसा कुछ नजर आ रहा है? No. So you will be putting all the assets one by one and all the liabilities.
Yes.
जो आपका डिफरेंस आएगा that is the shortage children, आप उसे क्या बोलेंगे? कैपिटल। तो if assets and liabilities are given, आपका डिफरेंस क्रेडिट पे ही हमेशा शॉर्ट आएगा, डेबिट में नहीं आएगा। It will be called as what? Capital. खोपड़े में बात गई, खोपड़े में बात गई। और अगर तीनों पता है तो कोई टेंशन की बात ही नहीं है, और नहीं पता तो याद रखिएगा the difference of asset and liability is what children? I repeat, the difference of asset and liability is what? Capital. समझ गए इस बात को? अब और मजा आने वाला है आपको। असेट्स भी दिया है, लायबिलिटी भी दिया है, एज वेल एज कैपिटल भी दिया है। सर मतलब तीनों चीजें दी हैं और एंट्री करते समय डेबिट थोड़ा सा शॉर्ट आ रहा है। I repeat, क्या शॉर्ट आ रहा है? डेबिट।
Debit.
देखिए बच्चों, लायबिलिटीज भी पता है हमको, we know the assets as well as we know capital also. Please total this for me children. 40 plus 12 कितना होता है? 52 plus 8, 60 plus 4 plus 4, 64 plus 4, 68 होता है। Plus 3, given assets are totaling to rupees how much? 71। और आप इन सब चीजों को भी जोड़ लीजिए बच्चों। 65 plus 10, 75 plus 3, 78 plus 1, 79। तो भाई असेट्स भी जोड़ लिए सर, लायबिलिटी भी जोड़ लिया, स्टिल कितने का डिफरेंस आ रहा है?
Eight thousand.
किस साइड पे ये डिफरेंस आपको नजर आया? डेबिट। हो ना हो कोई असेट ही है ये, क्योंकि ओपनिंग एंट्री में डेबिट में सिर्फ असेट्स होती हैं और कुछ नहीं होता। और ये ऐसी असेट है जिसका जिक्र क्या बच्चों यहाँ पे कहीं पे भी किया गया है? नो। मतलब ये असेट नजर आ रही है कि नहीं आ रही? नहीं आ रही। अगर नहीं आ रही तो डेफिनेटली ये कौन सी असेट होगी? इंटैंजिबल। सर आपने पढ़ाया था हमको इसमें पेटेंट, आपने पढ़ाया था sir copyright, brand name, trademark, franchise, know how, masthead, एक और पढ़ाया था सर आपने, what was that?
Percentage.
Goodwill. तो ये जो बच्चों शॉर्टेज है that will be represented as गुड।
Goodwill.
अब आपका प्रश्न होगा, sir why can't we write patent, why can't we write copyright? भाई अजम्पशन ही है ना, कुछ भी लिख दो, अजम्पशन है, कुछ भी लिख सकते हैं, मैं आपकी बात से सहमत हूँ। अगर patent, copyright, trademark, brand name, franchise कुछ होता, उनके कागज होते, उनके कागज होते, पेटेंट का सर्टिफिकेट मिलता है आपको एक, तो वो सब तो था ही नहीं। तो हो ना हो, कौन सी ऐसी इंटैंजिबल असेट है जो एकदम भी नजर नहीं आती है? That is only goodwill, that is only goodwill. Is that clear? ये एक पर्सपेक्टिव है समझने का। एक और बता रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। आपके बिजनेस में टोटल कंट्रीब्यूशन कितना नजर आ रहा है? 79। Is that clear?
Seventy nine.
आपने अपने पास से या कुछ लोगों से कैश के नाम पे 40 बचा के रखा, फर्नीचर के नाम पे 12 एंड सो ऑन। तो total contribution is 79 by mister A, by mister B, from the bank as loan and by the owner itself. कितना कंट्रीब्यूशन है? 79। कितना कंट्रीब्यूशन नजर आ रहा है? बट लोगों ने तो 79 कंट्रीब्यूट किया है। क्यों लोग और कंट्रीब्यूट कर रहे हैं? मतलब वो आपकी इज्जत करते हैं, कुछ रेपुटेशन होगी। तो ये दो तथ्य समझ में आ गए। तो जब भी एसेट्स और लाइबिलिटीज दिया है, कैपिटल नहीं दिया, what would be balancing figure children? Capital. Is that clear? Assets are given, liability as well as capital is given, and debit is short. I repeat, debit is short. हमेशा क्या अज्यूम करना है आपको? हो ना हो ये गुडविल होगा। समझ गए इस बात को? क्लियर? टोटल लिख लीजिए प्लीज, तो आपको याद रहेगा। तो समझ में आ गया क्यों गुडविल अज्यूम कर रहे हैं? चलते हैं आगे। Again children, assets are given to us, liabilities are given as well as capital भी दिया है। अब क्या शॉर्ट है? क्रेडिट शॉर्ट है। चलिए तैयार सब लोग? तो बच्चों जरा असेट्स का टोटल करिए। 40 plus 12 is what? 52 plus 8, 60 plus 4, 64 plus 4 plus 3, what?
Seventy
Crores, thousand.
Seventy.
Liabilities का टोटल करते हैं बच्चों हम लोग। It is 1000 plus 3000, how much? 4 plus 10, 14 plus 55, 69,000. Now which side is short? Credit side short है। कौन सा साइड शॉर्ट है? क्रेडिट साइड। मेरे को सुनाई थोड़ा कम पड़ता है, थोड़ा एक बार फिर से बोलेंगे। क्रेडिट साइड शॉर्ट है, लाइबिलिटी साइड शॉर्ट है। इतना क्लियर हो गया? याद हो अगर बेसिक टर्म्स लोगों को, तो I have explained the types of liabilities. याद आया? एक लाइबिलिटी तो कैपिटल हुआ करती थी, कुछ हुआ करती थी नॉन करंट लाइबिलिटीज, और कुछ हुआ करती थी current liabilities.
Yes sir.
Is that clear? एक चीज और बताई थी लाइबिलिटी में आपको, सोचिए, दिमाग पे जोर डालिए, ज्यादा जोर मत डालिएगा, पता लगा पिचक जाए दिमाग। और सोचिए, कैपिटल पढ़ाया था टाइप्स ऑफ लाइबिलिटीज में, करंट लाइबिलिटी पढ़ाया था, नॉन करंट पढ़ाया था, एक चीज और पढ़ाई थी। सोचिए सोचिए सोचिए, I am not hard of hearing but please speak loud.
Contingent liability.
चार चीजें बताई थी मैंने आपको, अगर आपको याद हो तो आप जवाब दे देंगे मेरे को, नहीं तो मैं तो बता ही दूँगा। गूगल को भी कुछ नहीं पता हो तो मैं उसको बताता हूँ। कैपिटल बताया था, करंट लाइबिलिटी बताया था, नॉन करंट लाइबिलिटी बताया था, एक चीज और बताई थी, याद करिए, याद करिए, याद करिए। तो बच्चों एक और लाइबिलिटी जो आपको पढ़ाई थी, that is reserve. गुल्लक में रखा हुआ पैसा था तो ओनर का प्रॉफिट, बट वो बेचारा बिजनेस में ही छोड़ गया, तो बिजनेस के सिर पे बोझ है। जैसे पढ़ने वाले बच्चे नहीं, ना पढ़ने वाले माँ बाप पे बोझ है। Is that clear? तो जो जो आंसर ना दे पाया हो वो आज टैटू बनवा ले, हम लाइबिलिटी हैं, हम बोझ हैं। और मेरे को उसको बोलने में कोई शर्म नहीं आती है, क्योंकि आप नोट्स की रीडिंग डेली करते ही नहीं है। डेली नोट्स की रीडिंग करेंगे तो आपको समझ में आएगा, नहीं तो तैंतीस नंबर पाने के लिए तैयार रहिए और रिकॉर्डिंग का ये हिस्सा पेरेंट्स को जरूर सुन पाइएगा। Is that clear? जिससे आपकी औकात और मेरी हैसियत दोनों पता लग जाए। Is that clear? थोड़ा सा क्लिप काट लीजिएगा सर, घर वाले भी काट डालेंगे हमको, जिंदा रह के करोगे क्या। चलिए, तो it is reserve. तो ओनर कह रहा है भाई मैंने दो लाख रुपए कमाए, एक लाख अट्ठानवे हजार घर ले जा रहा हूं, ड्राइंग्स हो गया प्रॉफिट में से, और दो हजार यहीं छोड़ जाऊँगा, तो बिजनेस के सिर पे बोझ है। और इस बोझ को आप क्या नाम दे रहे हैं, अभी भी बताया आपने, रिजर्व। बेसिकली कुछ बुक्स में बच्चों रिजर्व लिखा है और कुछ बुक्स में आपको टेक्स्ट मिलेगा कैपिटल रिजर्व। दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, एक पूरा चैप्टर है इसके ऊपर, वहाँ बताऊँगा और ज्यादा। प्रॉफिट कमाया रोजमर्रा के बिजनेस से, थोड़ा घर ले गए, थोड़ा छोड़ गए, जो छोड़ गए वो रिजर्व। अगर आपने कोई एसेट बेची और उस पर प्रॉफिट हुआ, उसको बोलते हैं बड़ा प्रॉफिट। क्या बोलते हैं सर? जैसे बड़ा मंगल होता है, हाँ वैसे ही बड़ा प्रॉफिट मतलब कैपिटल प्रॉफिट। एक लाख की बिल्डिंग थी, एक लाख दस हजार में बिक गई, तो ये दस हजार हमेशा का प्रॉफिट नहीं है, रोज रोज का प्रॉफिट नहीं है, ये कभी कभी का प्रॉफिट है, कैपिटल नेचर प्रॉफिट बोलते हैं इसको। इसमें से सात हजार रुपए फिर से बिल्डिंग खरीदने में लगा दिया और तीन हजार बिजनेस में रख लिया। इस प्रॉफिट को क्या बोलेंगे रखे हुए को? कैपिटल रिजर्व। तो रोजमर्रा की कमाई को बिजनेस में रखो, घर मत लेके जाओ, तो it is reserve. But कभी कभी वाली कमाई को अगर बिजनेस में रख गए और री इन्वेस्ट नहीं किए तो इसे नाम क्या देते हैं? कैपिटल रिजर्व। तो आप रिजर्व भी लिख सकते हैं अगर लाइबिलिटी शॉर्ट होती है ओपनिंग एंट्री में, या कैपिटल रिजर्व भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और भी इसके ढेर सारे नाम होते हैं, बट अभी के लिए बस आपके लिए इतना ही काफी है। खोपड़े में बात गई तो when assets and liabilities only are given, आपका आंसर क्या होगा बच्चों? कैपिटल। असेट भी दिया है, लाइबिलिटी भी दिया है, कैपिटल भी दिया है, and debit is short, what is your answer? Goodwill. Asset दिया है, कैपिटल दिया है, लाइबिलिटी दिया है, and credit is short, what shall be your answer children? Reserve या कैपिटल रिजर्व। खोपड़े में बात गई। ये कॉन्सेप्ट ग्यारहवीं में तो काम आता ही आता है, बारहवीं में भी काम आता है। Is that understood? तो प्लीज do the markings.
तो बच्चों इसी के साथ हमारी स्पेशल जर्नल एंट्रीज होती हैं समाप्त।